हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बताऊंगा कि हम कैसे रणजी ट्रॉफी के ट्रायल्स के बारे में पता कर सकते हैं, कैसे रजिस्ट्रेशन के बारे में पता कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं सही तरीके से। तो गाइस ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है और बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। तो गाइस अगर आप क्रिकेट को लेकर 1% भी सीरियस हो तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, आपको ऐसी ही इंफॉर्मेशन वाली वीडियोस मिलती रहेंगी। तो गाइस रणजी ट्रॉफी खेलना हर एक प्लेयर का सपना होता है और बहुत सारे प्लेयर रणजी ट्रॉफी खेलना चाहते हैं, लेकिन गाइस उन्हें सही तरीका नहीं पता होता कि कैसे हम ट्रायल्स के बारे में पता करें, कैसे हम रजिस्ट्रेशन के बारे में पता करें और कैसे हम रजिस्ट्रेशन करें। आज मैं आपको बताऊंगा पूरी इंफॉर्मेशन, रजिस्ट्रेशन कैसे करें, कैसे हम पता कर सकते हैं और कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं सही तरीके से। तो गाइस आपको सिंपली अपने फ़ोन या टैब में Ranji trophy registration form search करना है और आपको ऐसा फॉर्म दिखेगा। तो गाइस ये ही registration form है बीसीसीआई का ऑफिशियल, यानी कि इस पे किसी का स्टेट का नाम नहीं लिखा होता, किसी डिस्ट्रिक्ट का नाम नहीं लिखा होता, इस पे सिर्फ बीसीसीआई का नाम ही लिखा होता है और यही होता है रणजी ट्रॉफी का registration form. और गाइस ये ओपन ट्रायल होते हैं, यानी कि ओपन एज ट्रायल होते हैं, यानी कि आप कोई भी एज का प्लेयर इसे रजिस्टर्ड कर सकता है, चाहे आप किसी भी स्टेट से हो, चाहे आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट से हो, आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो गाइस अब मैं आपको बता देता हूं कि क्या क्या क्राइटेरिया होता है रजिस्ट्रेशन करने का और कैसे हम रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और रणजी ट्रॉफी के रजिस्ट्रेशन करते समय कौन कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना होता है, ये भी आप जान लीजिए। सबसे पहले रणजी ट्रॉफी के रजिस्ट्रेशन वही प्लेयर कर सकता है जो बीसीसीआई रजिस्टर्ड हो, यानी कि पहले बीसीसीआई ट्रॉफी खेल चुका हो, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट हो चाहे वो स्टेट हो, तो वही प्लेयर रणजी ट्रॉफी रजिस्ट्रेशन कर सकता है ट्रायल के लिए। ठीक है, ये बात आपकी क्लियर होगी। इसके बाद अगर आप रणजी ट्रॉफी के रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो आपको जो प्रूफ लगते हैं वो मैं बता देता हूँ। ये मैं ऐसे ही नहीं बता रहा, ये फॉर्म के बीच लिखा हुआ है। तो इसमें लिखा हुआ है कि आप ओरिजिनल और एक फोटोकॉपी डेट ऑफ बर्थ की वो जरूर साथ में लेकर जाए और एक एड्रेस प्रूफ की फोटोकॉपी, और ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए और एक पासपोर्ट साइज फोटो आपकी फॉर्म पर लगी होनी चाहिए। ये मैं आपको ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन का बता रहा हूँ, ऑनलाइन पे फोटो नहीं लगती है, वो सिर्फ आप ऑनलाइन ही उसको भर सकते हो। वो मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, मैं आपको लिंक आई बटन में दे दूंगा, वहां जाकर देख सकते हो। तो गाइस ऐसा आपको फॉर्म दिखेगा। तो सबसे पहले ऊपर रूल एंड रेगुलेशन लिखते हैं कि आपको वहाँ पर एक डेट लिखी होगी कि उस डेट के बाद के जो बर्थ के प्लेयर हैं वही इसमें ट्रायल दे सकते हैं। ड्रेस भी बताई होती है कि आपको क्या पहन के आनी है। White T shirt, white cricket trouser, white sports shoes, cap, ये पहन के आपको आना होता है BCCI के ट्रायल में। इसके बाद आपको ऐसा दिखेगा, पहले सरनेम, फिर फर्स्ट नेम, फिर फादर नेम, इसके बाद डेट ऑफ बर्थ, जैसे आपको ये बताया हुआ है ऐसे ही आपने करना है। इसके बाद आप कौन सी कैटेगरी में खेलते हो cricket की, इसके बाद address, contact number, mobile number, email ID, और इसके बाद आप फिजिकली फिट हैं ट्रायल के लिए, वो येस और नो लिखना होता है। इसके बाद ये शर्तें उसके बाद भी लिखी होती है, आप इसे पढ़ सकते हैं। इसके बाद आपने अपने साइन करने हैं और इसके बाद जो BCCI का ऑफिस है, यानी कि वहाँ पे जो ऑफिस होगा वो इसे इश्यू करेगा, यहाँ पर वो अपनी स्टैंप वगैरह लगाएंगे। तो गाइस ऐसे होते हैं ranji trophy registration form. तो आप ऐसे इसको फिल करें और कोई भी गलती ना करें। जब भी आपने कोई रजिस्ट्रेशन करना है तो आप उसे पढ़ लें पूरी तरह, फिर ही उसे रजिस्ट्रेशन करें। ये थी BCCI registration form भरने की जानकारी। तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं और आप कौन से स्टेट से हो वो भी कमेंट में जरूर लिखें और वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें।